हेलो फ्रेंड, मैं आपका दोस्त शुभम गोस्वामी और आज मैं आपको क्लास ट्वेल्व बायोलॉजी में मेंडल का प्रयोग बताऊंगा। तो मेंडल का प्रयोग में उन्होंने दो प्रयोग किए थे। मेंडल का एक संकर संकरण प्रयोग यानी कि Monohybrid cross और मेंडल का द्विसंकर संकरण प्रयोग यानी कि डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आपको मेंडल का एक संकर संकरण प्रयोग बताऊंगा। तो आपको नाम से ही थोड़ा स्पष्ट हो गया होगा कि एक संकर संकरण प्रयोग यानी कि मेंडल ने कितने मटर के कितने लक्षण को लेकर अपने प्रयोग किए, बता सकते हैं आप? तो शायद हाँ, मेंडल ने सात लक्षण मटर के लेकर प्रयोग किए, क्योंकि मैंने आपको सातों लक्षण बता दिया है प्रीवियस वीडियो में। अगर नहीं देखा है आपने तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड, मेंडल का एक संकर संकरण प्रयोग में क्या होता है फ्रेंड? एक संकर संकरण प्रयोग में इसमें पौधे के एक लक्षण यानी कि एक लक्षण को लेकर संकरण कराया जाता है, लेकर संकरण कराया जाता है। तो फ्रेंड, इसमें क्या होता है, एक संकर संकरण प्रयोग में पौधे के एक लक्षण को लेकर संकरण कराया जाता है, जबकि द्विसंकर संकर प्रयोग में कराया जाएगा आगे दो लक्षणों को लेकर आपस में। तो इसमें पौधे के एक लक्षण को लेकर संकरण कराया जाता है। तो मैंने आपको पहले बता दिया है कि लक्षण क्या होते हैं। जैसे लंबा है तो लंबा का दो होता है, जैसे प्रभावी और अप्रभावी होता है। तो प्रभावी कौन होता है? लंबा। अप्रभावी कौन होता है? बौना। तो एक मटर के एक लक्षण को लेकर संकरण इसमें कराया जाएगा। तो मटर का आप एक लक्षण ले लीजिए। तो एक लक्षण आप क्या लेंगे? लंबा और बौना। तो एक ही लक्षण है, लेकिन एक प्रभावी है, एक अप्रभावी है। तो फ्रेंड, यहाँ पर आपको क्या समझना है कि लंबा का इंग्लिश क्या होता है फ्रेंड? टैल ना। तो टी एंड टी, क्योंकि कारक हमेशा जोड़े में होते हैं, इसको बताया था मेंडल ने।
Shubham Goswami.
तो मेंडल ने बताया था कि कारक हमेशा जोड़े में होते हैं। तो मेंडल उस समय नहीं जानते थे कि जीन होता है, तो उन्होंने जीन को ही कारक कहा था। तो कारक जो होता है हमेशा जोड़े में होता है इनके अनुसार। तो यहाँ पर जो लंबा का टीटी है, तो बौना का क्या होगा भाई?
बौना का आप डी नहीं लिख सकते, आपको स्मॉल टी टी लिखना पड़ेगा, क्योंकि जो प्रभावी लक्षण है ना टी टी और जो अप्रभावी लक्षण है उसको उसी के स्मॉल लेटर में लिखा जाता है। तो लंबा जो है फ्रेंड उसको टी टी से लिखा जाएगा, यानी कि टैल, तो बौने को यानी कि प्रभावी जो है उसको लिखा जाएगा। ये क्या है फ्रेंड, सबसे पहले आप इसको जान जाइए, जनक है, लंबा और बौना। तो टी टी इसको कैपिटल लेटर में लिखा जाएगा, इसके अप्रभावी को इसी के स्मॉल लेटर में लिखा जाएगा फ्रेंड। अभी यहाँ पर आर आर होता तो आर आर को कैपिटल लेटर में लिखा जाता और यहाँ पर इसे स्मॉल लेटर में लिखा जाता। तो अब इनके बीच संकरण कराना है फ्रेंड, तो आप कैसे कराएंगे? तो सबसे पहले इनका, इन्होंने जो नियम दिया था कि कारक जो होते हैं वो युग्मक बनते समय, तो फ्रेंड मेंडल के पृथक्करण के नियम के अनुसार जो कारक होते हैं, इसे जीन को उन्होंने कारक बताया था, ये कारक युग्मक बनते समय अलग-अलग पृथक्कृत हो जाते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर ये टी हो जाएगा और ये टी हो जाएगा, यानी कि युग्मक बनते समय ये अलग-अलग पृथक्कृत हो जाएंगे। यहाँ पर ये टी हो जाएगा स्मॉल और यहाँ पर ये हो जाएगा स्मॉल। तो फ्रेंड ये है जनक, इन्हें हम कहेंगे जनक, और ये क्या है फ्रेंड, युग्मक। तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि जो कारक होते हैं वो युग्मक बनते समय पृथक हो जाते हैं, इसी को पृथक, पृथक्करण का नियम कहते हैं। मेंडल ने तीन नियम दिए थे, प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम। इन तीनों को मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले आप इसको समझ लीजिए। तो फ्रेंड क्या होता है, इनका संकरण कैसे होता है, ये युग्मक हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, सबसे पहले इसका जो है संकरण ना, सबसे पहले इसका जो है ये इससे संकरित होगा, इस वाले से। देखिए फ्रेंड आसानी से। उसके बाद ये जो है वो इससे होगा, ये देखिए फ्रेंड इससे होगा। मतलब सबसे पहले आपको इससे इन दोनों को कराना है, फिर इससे इन दोनों को कराना है। तो अब आप इससे इसको करा दीजिए और इसको इससे करा दीजिए। ये देखिए फ्रेंड, इस प्रकार से आपको कराना है। सबसे पहले ये दोनों हैं, इसमें से एक को आपको इससे कराना पड़ेगा, फिर इसी को इससे कराइए, फिर इसको इससे, फिर इसको इससे कराइए। तो आपको प्राप्त क्या होगा फ्रेंड, टी T T T T T और टी टी, यानी कि आप तो फ्रेंड ये सभी पौधे जो होंगे वो लंबे होंगे। ये भी लंबा होगा, ये भी लंबा होगा, ये भी लंबा होगा और ये भी लंबा होगा। तो प्रथम पीढ़ी में फ्रेंड क्या है, सभी पौधे लंबे प्राप्त हुए। इसे देखिए आप, मैंने आपको बताया था कि जो लंबा होता है वो बौने पर पूर्ण रूप से प्रभावी होता है। तो ये जो है ये टी है, ये इस पर पूर्ण रूप से प्रभावी है। तो ये देखिए यही अपना प्रभाव जो है, यही अपना प्रभाव दिखाएगा, ये अपना प्रभाव नहीं दिखाएगा, ये इसके प्रभाविता का नियम है। तो प्रभाविता का नियम क्या कहता है? तो फ्रेंड प्रभाविता के नियम के अनुसार जब प्रभावी लक्षण का जीन और अप्रभावी लक्षण का जीन दोनों उपस्थित हो तो प्रभावी लक्षण का जीन ही अपना लक्षण प्रदर्शित करता है, अप्रभावी लक्षण का जीन अपना लक्षण प्रदर्शित नहीं करता है। यही प्रभाविता का नियम है। तो देखिए प्रभावी आपका क्या था फ्रेंड, अच्छे से आप समझ लीजिए इसको, क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो फ्रेंड देखिए आप, मान लीजिए ये प्रभावी लक्षण का जीन है और ये अप्रभावी लक्षण का जीन है। तो जो प्रभाविता का नियम क्या कहता है, लॉ ऑफ डोमिनेंस, कि जब प्रभावी लक्षण का जीन और अप्रभावी लक्षण का जीन दोनों उपस्थित हो तो प्रभावी लक्षण का जीन अपना लक्षण प्रदर्शित कर पाता है, अप्रभावी लक्षण का जीन अपना लक्षण प्रदर्शित नहीं करता है। यही प्रभाविता का नियम है। तो ये अपना लक्षण प्रदर्शित करेगा, ये नहीं करेगा। तो यही मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ कि ये अपना लक्षण प्रदर्शित करेगा, ये नहीं करेगा। तो ये सभी पौधे एफ वन पीढ़ी में लंबे होंगे। ये कौन सी पीढ़ी है फ्रेंड? एफ वन पीढ़ी। तो फ्रेंड आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। तो अब उन्हें कोई बहुत निष्कर्ष अच्छा नहीं निकला, तो उन्होंने सोचा कि सभी पौधे लंबे ही क्यों हुए। तो उन्होंने क्या किया, इसी लंबे का मतलब इसी जीन का, इसी विषम युग्मज का उन्होंने स्वपरागण कराया। स्वपरागण कैसे कराया उन्होंने फ्रेंड, इसको अच्छे से आप समझ, मतलब इसी का इसी से संकरण कराया। संकरण क्या होता है ये तो आप लोग जानते होंगे। संकरण क्या होता है, जैसे जनन नहीं होता है वैसे संकरण भी होता है, ठीक है। तो देखिए इसी का इन्होंने एक और लिया और उससे संकरण कराया। तो फ्रेंड जब इसका स्वपरागण कराया जाएगा, जैसे ये है और ये है, इसका स्वपरागण कराया जाएगा, तो सबसे पहले आपको वही रूल लगाना है कि कारक युग्मक बनते समय अलग-अलग हो जाते हैं। तो ये देखिए ये और ये देखिए, ये ये है, ये ये है, और ऐसे आपको अलग कर देना है। ये देखिए फ्रेंड इस प्रकार से। तो कारक युग्मक बनते समय जो हैं अलग अलग हो जाते हैं। ये देखिए टी एंड टी, देखिए अच्छे से आप, टी एंड टी यहाँ पर अच्छे से लिख दिया। अब आपको इसको मैंने आपको बताया संकरण जब आप कराते हैं तो पहले इसको इससे मिलाते हैं, क्योंकि ये पहला युग्मक है इसका और ये इसका पहला युग्मक है, तो इसको इससे मिलाइए। फिर इसको जो है यहाँ से अब आप ले जाइए फ्रेंड, आप ये पटरी की सहायता से कीजिएगा, मैं वैसे किया कर दे रहा हूँ। इसको मिलाइए तो ये जो है इससे और इससे मिल चुका, मतलब इसका इससे से संकरण हो चुका। अब इसको बनाइए आप, इसको है आप पहले, सबसे पहले आपको मिलाना है, ये ऐसे कीजिए और इससे मिला दीजिए। अब उसके बाद क्या करना है फ्रेंड, आपको ऐसे ले जाना है, फिर इससे इसको मिला देना है। अब देखिए बनेगा क्या यहाँ पर, युग्मनज क्या बनेगा, इसको ध्यान से आप देखिए। पहले तो आप ऐसे कर दीजिए, ऐसे यहाँ पर भी कर दीजिए, जो बनेगा उसको मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए और ये, ये देखिए, अब क्या बनेगा फ्रेंड, इसको ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पर क्या है, टी एंड टी, तो यहाँ पर बनेगा कैपिटल टी कैपिटल टी, यहाँ पर टी एंड टी तो कैपिटल टी स्मॉल टी, और यहाँ पर क्या बनेगा फ्रेंड, टी एंड टी। तो सबसे पहले इसको नहीं लिखेंगे कि आप आप ऐसे और ऐसे लिख दें, नहीं, इसको आप ऐसे और ऐसे लिखिएगा, क्योंकि ये इस पर पूर्ण रूप से प्रभावी है। जो कैपिटल वाला है वो स्मॉल पर पूर्ण रूप से प्रभावी है। तो आप लिखिए टी एंड टी, और उसके बाद क्या बनेगा फ्रेंड, इसको इससे, तो small T and small T. तो अब आपको क्या लग रहा है, ये आपका होगा लंबा, क्योंकि ये टी और टी है, दोनों प्रभावी युग्मक है, मतलब जीन है, तो इसीलिए यहाँ पर लंबा होगा। आप जानते होंगे कि ये जो है ये किसका है, प्रभावी लक्षण का जीन है। तो ये प्रभाविता के नियम के अनुसार प्रभावी लक्षण का जीन ही अपना लक्षण प्रदर्शित करेगा, तो ये भी लंबा ही होगा। उसके बाद ये फ्रेंड, ये भी यही होगा लंबा, और ये दोनों स्मॉल है, तो ये दोनों अप्रभावी लक्षण का जीन है। तो यहाँ पर अप्रभावी लक्षण के जीन में मैंने क्या लिया था, बौना, तो ये क्या होगा फ्रेंड, ये बौना हो जाएगा फ्रेंड। तो ये कौन सी पीढ़ी है फ्रेंड, इसको भी आप अच्छे से लिख दीजिए, ये है एफ टू पीढ़ी, एफ टू पीढ़ी, ठीक है फ्रेंड, तो एफ टू पीढ़ी है। तो फ्रेंड इससे मेंडल ने यह निष्कर्ष निकाला कि प्रथम पीढ़ी में तो सभी पौधे लंबे होते हैं, लेकिन द्वितीय पीढ़ी में सभी पौधे लंबे नहीं होते हैं। एक शुद्ध लंबा होता है और मतलब तीन लंबे होते हैं और एक बौने होते हैं। तो भाई इसका एक, इसमें और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे कहते हैं फीनोटाइप and genotype. Genotype मतलब इसका अनुपात क्या होता है फ्रेंड? तो फिनोटाइप एंड जीनोटाइप। फिनोटाइप का मतलब होता है लक्षण प्रारूप और जीनोटाइप का मतलब होता है जीन प्रारूप। तो फिनोटाइप का अनुपात इसमें क्या होगा फ्रेंड? लक्षण प्रारूप मतलब जो बाहर से दिखाई दे, जैसे किसी वृक्ष को देखिए तो वो लंबा है, तो बाहर से उसका लक्षण दिखाई दे रहा है कि इसका लक्षण क्या है, लंबा है। तो फिनोटाइप क्या है फ्रेंड? ये लंबा है, ये भी लंबा है, ये भी लंबा है, ये बौना है। तो फिनोटाइप लक्षण क्या होगा? तीन अनुपात एक का होगा। क्यों? क्योंकि इसमें तीन लंबे हैं, लक्षण में तीनों लंबे दिखाई दे रहे हैं, तो तीन लंबा हो गया, एक बौना है तो एक बौने को लगा दीजिए तो तीन अनुपात एक का हो जाएगा। अब फ्रेंड आप देखिए जीनोटाइप, तो जीनोटाइप में ये क्या है फ्रेंड? दोनों इसका कैपिटल टी है, तो जीन जो है, तो जीन इसमें कैपिटल टी का केवल एक ही है, डबल मतलब कैपिटल टी का जोड़ा एक ही है। उसके बाद अनुपात लिखिए। अब ये एक कैपिटल टी है, एक स्मॉल टी है, तो ये कितने हैं फ्रेंड? इसमें दो हैं, तो यहाँ पर आप दो लिख दीजिए। उसके बाद आप अनुपात लगाइए। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर दोनों स्मॉल हैं, तो ये और इसमें तो नहीं है कोई, यही है केवल, तो ये भी केवल एक ही है। तो फ्रेंड ये देखिए, फिनोटाइप यानी कि लक्षण प्रारूप का अनुपात जो होता है एक संकर संकरण प्रयोग में Monohybrid cross में, वो होता है तीन अनुपात एक का, और जीनोटाइप जो होता है वो होता है एक अनुपात दो अनुपात एक। तो फ्रेंड इस इसमें ज़्यादातर आपसे यही पूछा जाएगा कि एक संकर संकरण प्रयोग का फिनोटाइप और जीनोटाइप बताइए। तो फिनोटाइप है तीन अनुपात एक, जीनोटाइप है एक अनुपात दो अनुपात एक। तो फ्रेंड I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। तो सबसे पहले मैंने क्या लिया, एक लक्षण लिया मटर का, लंबा और बौना। लंबे और बौने को कराया तो प्रथम पीढ़ी में सभी लंबे पौधे हुए। उसके बाद जब जो पौधे हुए उनका मैंने ये देखिए सभी लंबे पौधे हुए थे, तो इनका मैंने स्वपरागण कराया। तो स्वपरागण कराया तो क्या हुआ फ्रेंड, आपने देखा कि एक लंबा हुआ, मतलब तीन लंबे हुए और एक बौना हुआ। तो इसका फ्रेंड फिनोटाइप क्या होगा, तीन लंबा है तो तीन लंबा तीन हो जाएगा और एक बौना है तो एक, तीन अनुपात एक। और जीनोटाइप क्या होगा फ्रेंड, मतलब जीन। तो ये देखिए यहाँ पर ये जो है दोनों कैपिटल टी है, तो ये, ये और इन चारों में नहीं है, तो ये यहाँ पर एक हो जाएगा और ये दोनों जो है ये सेम है, तो यहाँ पर दो हो जाएगा और ये एक हो जाएगा। तो फ्रेंड ये था मेंडल का एक संकर संकरण प्रयोग। तो I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा, और समझ में आ गया है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और फ्रेंड इसका द्विसंकर संकरण प्रयोग भी मैं आपको इसके आगे बताऊंगा। मेंडल के नियम को नहीं देखा है तो मेरे वीडियो में जाकर, मेरे प्लेलिस्ट में जाकर आप उसे देख सकते हैं।